आज की कारेक्रम में हमारे साथ मेमान हैं डॉक्टर वेद प्रकाश आप अलीगण मुश्लिम विश्विद्याले में प्रोफेसर हैं और मालूचना के छेत्र में महत्वपुर्ण कार्य कर रहे हैं इस कारेक्रम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम हिंदी कविता की विकास स्यात्रा पर बात कर रहे हैं तो सबसे पहले आपसे जानना चाहूंगा कि साहित्य का इतिहास क्यों पढ़ाया जाता है और इसका महत्व क्या है राय साहब आपने एक बहुत सिक्षार्थियों के लिए बहुत उचित प्रश्ण रखा कि साहित्य का इतिहास क्यों पढ़ाया जाना चाहिए इतिहास एक आधुनिक अनुशासन है और अक्सर लोगों को ये लगता है कि जो इतिहास होता है वो केवल राजनितिक घटनाओं का ही होता है बाकी किसी चीज का कोई इतिहास नहीं होता और साहित्य का इतिहास तो होना लोगों के लिए कोई ऐसी चीज नहीं मानी जाती अर्थिक इतिहास होता है, सांस्कृतिक इतिहास होता है, उसी तरह से साहित्य का इतिहास भी हमारे लिए बेहत जरूरी है, और साहित्य के इतिहास का अर्थ ये होता है कि साहित्य जिन जिन परिस्थितियों में लिखा जा रहा है, और उन परिस्थितियों के कारण साहित्य कै से बदल रहा है साहित्य का लिखे जाने का क्रम क्या है और अगर बहुत सारे कवियों ने साहित्य लिखा है तो उनका आपसी वैशिष्ट क्या है आपसी अंतर क्या है उनकी अपनी अस्विता क्या है और अगर वे विभिन परिस्थितियों में पैदा हुए है विभिन जातिय में पैदा हुए है उनका जेंडर क्या है इन सब चीजों का उनकी कविता पर उनके साहिट्रे पर क्या अशर पड़ रहा है यह पहचानना साहिट्य की इतिहास का काम और साहित्य का अगर हमें वैज्ञानिक अध्यान करना है तार्किक अध्यान करना है तो बिना इस इतिहास को देखे हुए हम उसका अध्यान नहीं कर सकते माने साहित्यकारों की कोई भीड नहीं है बलकि उनकी एक चेतना है और वो चेतना अपनी परिस्थितियों से निर्मित हो रही है तो परिस्थितियों का जो पूरा आकलन होता है उसी परिप्रिक्ष में साहित्य को भी देखना चाहिए बिल्कुल बिल्कुल दरसल शुक्र जी ने इसके लिए एक बहुत बढ़िया वाक्य कहा है कि जो साहित्य होता है वो मनुष्य की संचित चित्वृतियों का प्रतिविम्ब है जो मनुष्य की अपनी चित्वृतियां हैं जो उसके भाव हैं उनका प्रतिविम्ब साहित्य है का क maken के वो जो सामाजिक राजनितिक आर्थिक परिष्थितियां है उनसे मेल दिखाता चले उन्यμεतिति का तो हमारे जो हमारा भाव संसार साहिति के रूप में उसके पीछे की जो परिष्ठ भूमी है उससे क्रमिक संबंध बिठाना साहित्य का इतिहास कहलाता है इसको हम और भी समझेंगे हम सबसे पहले देख लेते हैं कि हिंदी कविता की जो विकास यात्रा रही है उसका विभाजन कैसे किया गया और नामकरण कैसे किया गया दरसल इसको कहा जाता है हिंदी साहित्य का का मोटे रूप में जो हिंदी साहित्य का इतिहास है उसे तीन चरणों में बाटा जाता है जैसे आधिकाल मध्यकाल और आधिनिककाल लेकिन यह मोटा रूप है उसका जैसे अभी आपने शुरू में हमारे सिक्षार्थियों को परिचे देते हुए बताया कि हिंदी साहित्य के उसका एक विशाल भंडार है उसकी असंख्य प्रवित्तियां भी है उसमें इतने कवी हैं जिनको गिना जाना बहुत मुश्किल है उन कवीों के माध्यम से पता नहीं किस-किस समय की किस-किस तरह की उनकी मनोवर्तियां अभिवत्त हो रही है लेकिन जो विद्वान होता है या जो मनुष्य होता है उसकी कोशिश होती है कि वो हर चीज को बांधता है अनुशासन में और साहित्य का जो इतिहास है वो भी इस अगाधता को इस विशालता को इस असंख्यता को अपने भीतर बांधने की कोशिश करता है तो इसलिए हम मोटे रूप में ये तीन हिस्से बताते हैं हिंदी साहित्य के इतिहास के के आधिकाल, मद्यकाल और आधिनिकाल लेकिन बात इतनी सरल नहीं है दरसल ये तो इतिहास की दृष्टी से हुआ समय चरण के दृष्टी से हुआ आधिकाल, मध्यकाल और आधिनिकाल लेकिन जब हम साहिति का इतिहास लिखते हैं या पढ़ते हैं तो हम ये भी देखने की कोशिश करते हैं कि जो तीनों चरण हैं इनकी समय की अवद ही क्या है तो और किसी को मॉडल भी बनाते हैं कि हम किसके दुआरा बताया गया समय जो है उसको माल ले तो इस मामले में आचारे रामचंदर शुक्ल ने हिंदी साहिति का इतिहास जो लिखा और उसमें जो काल विभाजन यानि समय सीमा बताई विभिन चरणों की उसको ज़्यादा तर विद्वानों ने माल लिया जैसे आचारे रामचंदर शुक्ल ने आदिकाल की समय सीमा बताई लगबग दस्मी शताब्दी से लेकर दरसल ये भी हमें ध्यान रखना चाहिए कि समय सीमा की जब हम बात करते हैं तो लगबग ही हो सकता है वो तो उन्होंने लगबग दस्मी शताब्दी से लेकर तेर्वी शताब्दी तक का जो समय बताया है वो आदिकाल का बताया है इसके बाद मध्यकाल की समय सीमा उन्होंने बताई तेर्वी शताब्दी से लेकर और साड़े अठारा सो ईस्मी के आसपास तक का जो समय है उसको उन्होंने मध्यकाल बताया इसके बाद आधुनिक काल जिसको शुक्ल जी ने कहा कि वो गद्यकाल भी है क्योंकि उसमें गद्य का प्रवर्तन होता है जो गद्य की अनेक विधाएं हैं वो आद्मिकाल में उभरती हैं बहुत महत्पून घटना है तो यह जो आधुनिक काल है वो साड़े अठारा सो इसमी के आसपा शुरू होता है और वो आज तक लगपग चल रहा है लगाता है रहला कि बाद में उसके भी बहुत सारे हिस्से किये गए लेकिन वो सब मिलाकर अभी भी आधुनिक काल ही कहा जा रहा है अब हम वापस आधिकाल पर आते हैं तो आधिकाल के भीतर बहुत सारी प्रुवतियां थी और लगभग वो तीन सो वर्षों का समय है आधिकाल का यह जो मध्यकाल है इसके भी दो हिस्से किये जाते हैं एक पूरु मध्यकाल और एक उत्तर मध्यकाल पूरु मध्यकाल की जो समय सीमा है वो वही जो तेरवी शतादी है उसके आ या सत्रासो तक मान सकते हैं फिर सत्रासो से लेके उननीसो इसमी तक का समय यानि जो इसमी और विक्रमी समवत में अंतर होता है 57 साल का तो अगर हम सन की बात करें तब तो साड़े अठारा सो इसमी तक का समय रितिकाल का है और उससे पहले जो भक्तिकाल का है जिसको पूरू मध्यकाल कहा जा रहा है उसका समय तेर्मी शताब्दी से लेके और सत्र्मी शताब्दी के आसपास तक का है तो ये एक काल विभाज और सन 1850 इसमी के बाद शुरू होता है हमारा आधनिक काल तो एक आधिकाल, पूरु मद्यकाल, उत्तर मद्यकाल, पूरु मद्यकाल का मतलब भक्तिकाल जो तेर्वी शतादी से लेके और साड़े सोले सो इसमी तक का है और उसके बाद 1850 तक का जो समय है वो रितिकाल इसे उत्तर मद्यकाल का जाता है थोड़ा सा जटिल है मामला लेकिन इसको एक बार अगर हम याद कर लेंगे तो ये सारी चीजें हो जाएंगी तो ये काल विभाजन है, इसके बाद नामकरण की समस्या है साहित्य के इतिहास में नाम जो दिये जाते हैं वो अनेक तरह से दिये जाते है जैसे समय के हिसाब से तो आदिकाल का मतलब होता है शुरू आतिकाल, प्रारंभिकाल अब प्रारंभिकाल है चुकि वो हिंदी साहित्य का, इसलिए उसे आदिकाल भी कहा जाता है आचारे हजाइपसाद दुएदी ने सबसे ज़्यादा बल आधिकाल नाम पर दिया है लेकिन इसके बहुत सारे और भी नाम है जैसे इसे सिद्ध सामंत युग भी कहा जाता है चारण युग भी कहा जाता है बीजवपन काल भी कहा जाता है प्रारंभिक काल भी कहा जाता है वीरगाथा काल भी कहा जाता ये सारे नाम आधिकाल के हैं तो एक नाम तो हुआ प्रवृत्ति के हिसाब से जैसे चारण काल कहा तो एक प्रवृत्ति है वो वीरगाथा काल कहा तो एक प्रवृत्ति है वो और एक नाम होता है कि शुरुवाती यूग, तो वो आधिकाल, यानि वो हिंदी सायते के इतिहास का आधिकाल है फिर प्रवृत्ति के नाम से दूसरा नाम है भक्तिकाल, प्रवृत्ति के नाम से ही है रीतिकाल और आधुनिक्ता की जो चेतना आई वो भी एक प्रुवृत्ती है उसके भीतर बहुत सारे अनेक युग हैं जैसे भारतेंदु युग क्योंकि आधुनिक काल में जैसे हिस्ट्री में इतिहास में व्यक्तियों के जैसे विक्टोरियन एज इस्ट्री में है वैसे ही हमारे साहिति के इतिहास के भीतर में भी व्यक्ति केंदरित नाम होने लगे जिन जो बड़े व्यक्तितु है साहिति के क्षेतर में जैसे भारतें तो उसे भारतिंदु युग कहा जाने लगा, उनका एक कूरा मंडल था, इसी तरह से आचारे महावीर प्रसाथ दुवेदी ने बहुत काम किया, हिंदी साहिते के को बनाने में उनकी बहुत बड़ी भूमिका थी, तो दुवेदी युग हो गया, इसके बाद फिर वापस हम की तरफ जाते हैं, छायवाद आया, फिर प्रगतिवाद आया, फिर प्रियोग बाद आया, फिर नई कविता आई, फिर नई कविता के बाद अकविता नामके कांदोलन चला, फिर उसके बाद समकालिन कविता आई, तो एक पूरा एक धाचा है, जो हमारे सामने हिंदी साहि के इतिहास को खड़ा करता है यह सारी चीजें यह धाचा हमारे सामने रहेगा तो एक एक हम क्रम से उस युक के बारे में बता सकते हैं सबसे पहले हम आदिकाल को लेते हैं और आदिकाल में बहुत सी धाराएं चली और उसमें जो प्रवृतियां थी वो भी कुछ कून काल है और उसका कारण यह है कि आगे चलकर हिंदी साहित्य का जो इतिहास बना यह हिंदी साहित्य बना आगे चलकर उस पर बड़ा गहरा प्रभाव इस आदिकाल का है आदिकाल के भीतर अनेक धाराएं थी बड़ा विबादास्पद काल भी यह कहा जा सकता है क्योंकि एक तो इसके भीतर जितनी रचनाएं लिखी गई थी वो सारी की सारी बहुत समय तक उपलब नहीं हुई तो इसका नाम कुछ ही रचनाओं के आधार पर रख दिया गया आचार राम चंदर शुकल इसे वीर गाथा काल कहते थे क्योंकि उनको यह लगता था कि सबसे ज़्यादा कृतियां इसमें जो नोटिस लेने लायक हैं महतु देने लायक हैं वह वीरता परक रचनाएं दुएदी जी ने उनका थोड़ा विरोध भी किया और कहा कि नहीं इसमें और बहुत सारी शंगार की रचनाएं भी हैं धार्मि साहिते भी लिखा जा रहा है नाद साहिते भी लिखा जा रहा है और सिद्ध साहिते भी लिखा जा रहा है और यहां विद्यार्थियों को समझने के लिए जरूरी है कि यह जो जैन साहिते है आगे चलकर इसका बड़ा गहरा असर भक्तिकाल में जो राम काव्य है उस पर प इसी तरह से जो नाज साहित्य और सिद्ध साहित्य है इस आधिकाल के भीतर जो लिखा जा रहा था उसका बड़ा गहरा असर निर्गुन संप्रदाय जो आगे चलकर भक्तिकाल में आया फिर इसमें कुछ ऐसे कवी हैं जैसे अमीर खुसरों हैं विद्यापती हैं बहुत महत् कवी हैं अमीर खुसरों के यहां जो खड़ी बोली का रूप है आगे चलकर जो बड़ा उभरा आधुनिक काल में वह अमीर कुसरों के यहां हमें आज स्पष्ट रूप से उनकी पहलीयां और मुक्रिया जो लिखी गई और वो लोकप्रिय बहुत हैं समाज में तो वहां हम यह पाएंगे आशने जनक धंक से कितना पहले अमीर खुसरो उस खड़ी बोली का इस्तेमाल अपनी कलताओं में कर रहे थे विद्यापती की पदावली है उसमें शंगार बहुत है इसके सासाथ भक्ती भी है इसके सासाथ वो अभ्रंश में भी लिख रहे थे नीती कावे भी लिख रहे थे तो ये जो प्रवर्तियां हैं एक सिद्ध साहिते की नाच साहिते की जैन साहिते की और इसके सासाथ जो बाकी का साहिते है विद्यापती का और अमीर खुसरो का ये कुल मिला के ऐसा साहिते है जिसमें धार्मिक प्रचार का साहिते भी है जिसमे जिसमें लोक का मनुरंजन करने वाला साहित्य भी है जिसमें शंगार और भक्ति का भी है और नीती का भी है आगे चलकर इन प्रुवर्तियों को हम बहुत तेजी से उभरता हुआ पाएंगे भक्तिकाल में और कावे रूपों की दृष्टी से अगर देखें तो हम यह देखे रहा असर रितिकाल तक रहा बिहारी तक रहा इसके साथ साथ यहां अब भ्रंश भाशा है जो हिंदी की तरफ धीरे धीरे बढ़ रही है तो पदावली है विद्यापति की यानि गे पद हैं तो इस तरह से अगर हम देखें तो हिंदी साहित्य का जो इतिहास है उसका कि भक्तिकाल का उदय क्यों हुआ चुकि उस आधार को अगर बच्चे समझते हैं तो वह भक्तिकाल आंदोलन क्यों चला उससे भी समझ पाएंगे देखिए भक्तिकाल के उभरने की जो परिस्थितियां हैं उसको लेकर बड़ा विवाद है विद्वानों के बीच में जैसे कुछ लोग ये कहते हैं कि विदेशी आकर्मन भारत पर हो रहे थे और शुक्ली जी नहीं जैसे उल्लेक किया है कि जब इसलाम की सत्ता भारत पर स्थापित हो चुकी तो लोग निराश हुए और उनके पास इसके अलावा कोई चारा नहीं रह गया कि वो भक्ति की ओर उन्मुख हो जाएं तो भक्ति के उदभाव का एक बहुत बड़ा कारण आचारे रामचंदर शुकली ये मानते हैं कि जो जनता है भारत की वो निराश हुई और भक्ति की तरफ मुड़ गई आकर कि नहीं एक परंपरा भी चली आ रही थी भक्ति की जैसे अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा कि जो आदिकाल है उसके भीतर भक्ति की प्रुवत्तियां भी विद्यमान हैं और इसी लिए ये कहा गया कि वो बिजली की तरह नहीं चमकी है भक्ति अचानक बलकि वो धीरे 拜拜 की देरे विक्सित होके कुछ परिष्तितियां ऐसी आर्थिक तयार हुई भक्तिकाल में आ कर आर्थिक परिष्तियों का बहुत बड़ा योगदान है और बहुत बड़े-बड़े historian जिनमें इरफान हभीव है वो भी ये कहते हैं कि भक्ति काल के समय में ऐसी आर्थिक परि और आप ये देखेंगे के जो निर्गुन भक्त थे जितने जिनमें कबीर हैं प्रमुक जिसमें धन्ना हैं सेन हैं पीपा हैं गुरुनानक हैं इन सब में से सुन्दरदास हैं दादुदयाल हैं रैदास हैं ये जितने भी नाम हैं इन में से कुछ लोगों को अगर छोड़ द और श्रम करने वाले हैं तो यह जो श्रमिक वर्ग है यह अब यह चाहता है कि हमें भक्ति में भी अधिकार मिले और यह प्रेड़ना कहां से लेते हैं सिध्धों और नाथों से इसमें जो भक्तिकाल में धाराएं चली वो अलग-अलग कौन-कौन सी धाराएं मुख्य रूप से जो आरंध होता है भक्तिका वो निर्गुण धारा से होता है मोटे रूप में भक्तिकाल की दो धाराएं हैं एक निर्गुण एक सगुण और निर्गुण धारा के भीतर भी दो तरह की प्रुवतियां हैं एक ज्यान मारगी शाखा जिसको कहा जाता है जिसका धाराएं हैं उसकी एक राम मारगी धारा और दूसरी कृष्ण मारगी धारा अब ये मोटे रूप में निर्गुण और सगुण का अंतर है इसकी इन धाराओं की कुछ-कुछ विशेस्ताएं इसमें बताएं कि कौन-कौन से मुख्य प्रव्डितियां थी दरसल निर्गुण धारा जो है वो ईश्वर के निर्गुण रूप को मानती है यानि वो निराकार है वो अलग है वो निरंजन है और उसी निर्गुण भाव से वो उसकी उपासना करती है जैसे वो आवतार और लीला को नहीं मानती है जब कोई सगुण में आवतार और लीला को सगुण धारा में आप ये देखेंगे के राम और कृष्ण आवतार लेते हैं और मनुश्य की रूप में लीलाएं करते हैं तुलसिदास और सूर्दास के यहां दोनों के आप यह पाएंगे लेकिन जो निर्गुण धारा है उसके यहां ब्रह्म जो है वो आवतार नहीं लेता वो के पुत्र नहीं है वो आंतरिक अनुभूती की वस्तु है और उन्हों ने उसी आधार पर मुक्तक लिखे इसलिए आप यह देखेंगे कि उनके यहां प्रबंद कावे भी नहीं मिलेंगे उनके क्योंकि वो कथा में विश्वास नहीं करते तो मुक्तक लिखते हैं जाइसी जाइसी में ज्यादा बल दिया गया प्रेम पर इसका कारण यह था कि इरान से बहुत सारे सूफी संप्रदाए भारत में आए और आप यह जानते हैं कि सूफियों के यहां एक अलौकिक प्रेम पर बहुत बल दिया जाता है तो जाइसी आदी सूफी उनके पूरवज जो थे सूफी वो जब भारत में आए तो उन्होंने बहुत बड़ी महत्कून चीज़ यह की कि उन्होंने कथाएं तो उठाई भारत की एतिहासी कथाएं जैसे सबसे बड़ा काव्य माना जाता है सूफी काव्य के अंतरगत वो ह जाकि वो आते निर्गुण में ही है क्योंकि इसलाम के भीतर सगुण की कोई स्थिति नहीं होती लेकिन तब भी उन्होंने बहुत बड़ा अंतर यह किया कभीर आदी से के एक तो उन्होंने प्रवंद काव्य लिखा दूसरा प्रेम पर बहुत बल दिया और कथाएं जो ल सबसे पहली चीज तो यही है कि वह सगुण पर बहुत बल देता है उसका कारण यह था कि तुलसिदास को और सूर्दास को भी शायद यह लगता था कि जो निर्गुण है वो कहीं आधार नहीं दे पाएगा सामाने लोगों को शुक्ली जी ने भी यह उले किया है कि कभीर आधी बड़े प्रतिभाशाली कभी तो थे लेकिन एक काम वो यह कर रहे थे कि उनके यह विरोध ज्यादा था और समाज के लिए कोई ऐसा आधर्श व्यवस्था वो नहीं दे पा रहे थे तो तुलसीदास आधी ने एक तो जो सामान्य जन है उसको भक्ति का आधार सगुन के रूप में दिया कि सामने एक रूप होगा तो भक्ति करना ज्यादा आसान होगा इसके साथ उन्होंने समाज का जो आदर्श होता है परिवार का उसको स्थापित कविता के भीतर किया कि आदर्श पती कैसा हो राम जैसा हो आदर्श पतनी कैसी हो सीता जैसी हो भाई कैसा हो लक्षमन जैसा हो तो पूरा एक लोक मंगल कारी ढाचा तुलसिदास आदी ने पदल दिया पुराने राम से और मर्यादा पुरुशोत्तम राम की अवधारना उनके यहां तो एक समाज के सामने का आदर्श इस्थाफित करना था और इसी लिए उन्होंने प्रबंध काव्य लिखा और तुसिदास की बहुत बड़ी विशेष्टा ये है कि वो प्रबंध क काव्य भी लिखते हैं मुकतक भी लिखते हैं अवधी में भी लिखते हैं गीत बहुत नदि लिखते हैं और और यह वो नखशतलत रूप और इसके साथ साथ एक आदरह धाचा आप काववय के यहां लोक रंजनकारी रूप बहुत था जरसे यह राम का और कृष्ण के चरितर का ही अंतर है बहुत बड़ा कि राम जो हैं वो आदर्शों में बंधे हुए हैं कृष्ण छूट लेते हैं और जनता का रंजन करने वाले हैं तो इसलिए और इसके साथ जैसे राम कावे के यहां दास्य भाव की भक्ती बहुत महत्रून है लेकिन कृष्ण कावे के यहां आप यह पाएंगे कि वल्लभाचार्य ने यह इस्थापना की कि जो सक्खे रूप है कृष्ण का वो बहुत महत्रून है मित्र का भाव तो समाज को जिन जिन चीजों की जरूरत थी उन उन चीजों की स्थापना करते जा रहे हैं ये भक्त कवी और एक पूरा धाचा निर्मित करते हैं इसलिए इस काल को हम स्वर्ण युक कहते हैं क्योंकि इसके यहां सक्खे भी मिलेगा, दास्य भी मिलेगा, वासले की कविता तो सबसे ज़्यादा क्रिष्ण काव्य के भीतर हुई क्रिष्ण के बाल रूप के जैसे अद्भुत चित्र, यह बहुत सारे आलूचा की यह मानते हैं कि वासले का जैसा चित्रन सूर्दास ने किया एक कविता के भीतर, वो संसार के किसी कवी ने नहीं की हमें गर्व करने लाइक है हमारे लिए बात कि हमारे कवी ऐसी रचना कर रहे हैं जो संसार में किसी ने नहीं की और शुक्र जी ने तो ये कहा कि शरंगार का और वागसलने का कोना-कोना जहां काये हैं सूर्दास अब आप ये कल्पना कीजिए जिन सूर्दास के बारे में ये कहा जाता है कि वो देखनाई सकते थे ये प्रेणा दाई चीज भी है कि देख नहीं सकते लेकिन चितर सबसे ज़्यादा आपको सूरदास के आँए चितर बनाने का काम सूरदास सबसे ज़्यादा गाए बहुत जाते हैं लोकप्रिय बहुत हैं सूरदास तो वाधसल्य और शंगार के जैसे चित्र सूर्दास ने दिये वैसे किसी दूसरे कविने नहीं दिये ये उनकी बहुत बड़ी उप्लाब इसमें थोड़े इसी बाचीत हम रितिकाल पे कर लेते हैं कि उसमें क्या परिवर्तन हुआ और कौन-कौन सी धाराएं आई दरसल अगर सीधे-सीधे कहा जाए तो ये भी कह सकते हैं कि रितिकाल भक्तिकाल की ही कुछ प्रवतियों का विकास उपर-उपर से दिखलाई पड़ता है जैसे वीरता की भावना है वो रितिकाल में विक्सित हुई इसके साथ साथ शंगार रितिकाल में विक्सित हुआ इसके साथ जो नीती के दोहें हैं वो रितिकाल में विक्सित हुए और पहले से सब चीज़ें लिखी जा रहे हैं लेकिन रितिकाल में और भक्तिकाल में बहुत बड़ा गहरा अंतर ये है कि रितिकाल लौकिक काव्य के ज्यादा नजदीक जा रहा है हम धीरे धीरे जैसे आधुनिक्ता की तरब बढ़ते जा रहे हैं तो हम लौकिक्ता की तरब भी बढ़ते जा रहे हैं रितिकाल में सबसे प्रधान प्रुवत्ती है शंगार की और वो श्रंगारिक्ता टिकी हुई है लोकिक्ता पर मने वहाँ जो नायक नायका हैं वो सामान्य लोग हैं तो रितिकाल दरसल रितिकाल का जो नामकरण है वो इस आधार पर हुआ कि रिति पर चल रहे हैं ये कभी रितिकाल के और वो रीती कौन सी है वो संस्कृत काविशास्त्र की है कि राजाओं को कविता की सिक्षा देनी है आप ये पाएंगे कि रीतिकाल के ज्यादातर जो कवी हैं वो आश्रेदाताओं के अंतरगत रह रहे हैं और उनके मनुरंजन के लिए कविता लिख रहे हैं तो जब मनुरंजन करना है तो संस्कृत का अविशास्त्र से प्रेड़ना लेनी होगी इसलिए इस काल को हम रीतिकाल भी कहते हैं लेकिन इस काल के भीतर दरसल इसकी धाराएं बहुत हैं एक कहा जाता है मुख्य रूप से इस काल की तीन धाराएं है रीतिबद, रीतिसिद्ध और रीतिमुक्त इसके अलावा और भी बहुत सारी प्रूप्तिया हैं लेकिन मोटे रूप में तीन रीतिबद का मतलब है जो संस्कृत के उस धाचे में लक्षन उदारन देने वाली पधती में बंधा हुआ है रीति सिद्ध का मतलब है उस धाचे को जानता तो है लेकिन उदारन के रूप में कविता और ये घनानंद, आलम, बोध, ठाकुर, आदी हैं ये रीतिमुक्त हैं जो स्वतंतर चेतना से कविता लिख रहे हैं तो रीतिकाल जो है, वहां मुक्तक सबसे ज़्यादा लिखे जा रहे हैं, शंगार सबसे ज़्यादा है, आलंकारिक्ता बहुत है, इसलिए इसको कला काल भी कहा जाता है, शंगार काल भी कहा जाता है और ब्रज भाषा का उतकर्ष बहुत हमें रितिकाल में मिलता है ब्रज भाषा की दृष्टी से रितिकाल एक उतकरिष्ट काल माना जाता है तो ये रितिकाल का एक प्रेम और शंगार का एक रूप यहां समाज का मिलता है और भाषा भी बहुत ही प्रगाड होगे माने अनुभाओं का चितरण बहुत है मनुश्य के, किस तरह का आचरण कर रहा है, कैसी हरकतें कर रहा है, इसका चितरण, नायक भेद इनके यहां बहुत है, तो जो नायक और नायका से सम्मनित विविद पक्ष हैं, वो आपको रितिकाल में व्यापक रूप में मिलेंगे. अब हम दूसरे भाग में आधनिक काल के बारे में जानकारी हासिल करेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद.